शिमारू के नई वडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें मैं टुम्सलीटमद थाओ झाला अ कुछत रिखना अ मैं थनकी신 हुट uh दुम्सली अ निकलने वाला है शौड़ देनमेन निकलने वाल अपगर ब्रेस तो कर रहे हो ना थिक्से लीजेश Meghan एक दन सही चल रहा है, आप उसीधा चलते रही है नहीं, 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 नुचुछ, चुछुछ हुआ है, यह अजिता है यह बच्छा है। घ्लू जी क्या होगा है। सब्ने में मिसरी मैडम है थी, वे अम्राज की बेटी पनि हुए थी। यह बड़ी-बड़ी मुझे। मिसरी माडम की? यह नहीं सम्राज की। मुझे मार रही थी। मुझे बचाओ पोचाओ, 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 तिर साइचा चिलाए ना, बाभू, तो मिस्री मडम का तो हम मार देंगे तुमको. चूट, काम करलू में. सुचाओ, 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 सुचाओ. के दा चूवा अलो माडम अलो पियंगे अलोगेशन आपके सामने ही है. हएप! तुम कौन हो बे? अब रिजेश का है? कौन बिजेश? हम तो ड्राइवर ने गाड़ी चलाते हैं वाड़ेगी? पताती हो की लगाए पंटाप अभी एक? बड़ाँ बड़ाँ एक बंदे ने मुझे 10.000 रुपे और मोबाइल दिया तो गाड़ी राथ पर लेके गुमना माड़म, माड़म सब ठीक है ना प्रिजेश हात आया क्या? इसरी जरुवत से जादा त्रेस निकले है गुम्राँ किया उसने हमको यह कोई प्रिजेश फ्रिजेश नहीं उसको अबारे प्लान के बारे में पता था Santu जी सुभा होगया एक बढ़िया चाय पीते हैं चलिया ने कही दें, मिलेगा क्या? तु बैठ चीते ते लिए चाय लाते हूंए ले पकड़ पकड़ Santu जी अरे गुसा का है करें, सुनिये Santu जी बिल्ला का है? कल रात मही निकल गया गाना गाते हुए कि आय जिंदिकी गले लगाले हाओ नहीं मडम लगा कि आप प्याज का स्टॉक जब कर लेंगी प्याज का दाम कम हजगा उसकी जान बच जागी इसी खुसी में उगाते हुए बजाते हुए जाके फिर सद्धरना पर बैठ गया है सब्सक्तोपा आत्मी है ये बिल्ला अमा कॉन प्यास के लिए जान देता है माडम लेकिन सवाल ही है कि इस प्लैन के बारे में बिर्जेस को कई से पता चला नहीं इस बारे में तो खाली हम ये तीन लोगो पता था ना यही सोच सोच के अमारा दिमाग चूरन होग जा रहा है करिष्पा माडम आपको लगता है मैं अपको लगता है मैं आपको लोगता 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 है मैं अगर मैं आपको लोगता है मैं इसा हूँ ऐसा कभी नहीं कर सकता है नहीं माडम सा नहीं है रियाक्ट मज्ट ओके एक्तम रियाक्ट माद करना हमको लगता है तुम्हारी ट्रेस में माइक चुपाया मिसरी ने श्ष्ष्ट भूल की में में माडम्हारी श्ष्ष्ष्ठि राद बर मेरे कंते पर सवार रही और मुझे पता भी नहीं चला गलती हमारा है संतु हम युसको ठीक से नहीं आखे लुको अंदेहरा दिखा रहे थे लेकिन अब हम से इसा गलती नहीं होगा सुनु जैसा प्लान चला थाना बिल्कुल वैसी चलेगा वो माइक वापिस तुम मानने बहेवियर में कोई अंतर नहीं आना चाहिए मिस्री को यह पता नहीं चलना चाहिए कि हमको पता है कि वो हमको सुन रही है समझ गया अच्छा तो आप ऐसे आ रही थी अब खेल मिस्री का खिलाडी भी वही लेकिन चाल हमारा होका इसकी चाल मैडम संतु चीता देखो हम आपस टाइम बहुत कर अगर टाइम रहते ही ब्रजेश ने अपना क्राइम कंफेस नहीं किया ना तो हमारा तो सस्पेंशन पक्का है लेकिन ये बिल्लू जो है ना इसका जान भी जाएगा आतो अब क्या करना है मैडम करना क्या है बताइए माडम क्या करना थेखो सबसे बढ़िया बात ये हो गया है कि हमार साथ खूफिया विभाग जुड़ गया है जो मिसरी को भी तक पता नहीं है अभी जो खूफिया विभाग हैं उन्हें अपना काम स्कार्ट कर दिया है और हमका भी मैसेज किया था कि थोड़ी दे में हमको वहां का पता देने वाले हैं जहां पर अपने प्यास का सारा स्टॉक चुपा के बाइथा है तो एक खुफिया विभाग जो मासा चुड़ा नहीं यह बहुत अच्छा काम हो गया है तो चीते संतु तुम जाओ थाना खुफिया विभाग से संपर्क में आओ और हमको सारा खबर को अपडेट करो कि कहा चलना है वापे हाँ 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 मैडम पर ब्रिजेश को तो पुलिस प्रोटेक्शन मिली है न हाँ थोड़ा लीगल प्रसीजर है अभी थोड़ा टाइम लग़र है लेकिन इस ब्रिजेश को हम नहीं चोड़ेंगे एक जगा है जा पर पु कड़के ही रहेंगे अरे ब्रिजेश बाबु कैसे हैं आप क्या हो मिश्री जी आचा सुनिये हम जरा अब एक पुरी खबर लेकर आये है वो क्या है हम जिन्दगी में इतने पॉजिटिव हो गये कि अब हमारा कोविट रिपोर्ट पी जरा पॉजिटिव सा हो गया है क्या ह आपने तो हमें बीच मजदार में छोड़ दिया मिश्री जी अरे तब्यत हमारा बिगड़ा है प्रिजेश बाबु आप कहे टेंशन ले रहे है आप मत कबढ़ाए देखें आप बस मेरी बात कान खुल कर सुन लीजे अब क्या है दिक्कत थोड़ा बढ़ गया है और आपक रहे अरे जितने भी प्याज के गल्डावन थे उन सब का पता लगा लिया है और चहां चहां वी गौड़ां थे उन सब का जानकारी हो फूल बढ़ विपाग वालों को मिल चुका है यह कैसे हुआ अए यह खूफया विभाग वाले है वृदेश बाबू इंका साधन पता लगाना होता है, लगा लेते हैं कैसे भी करके. हमको ना सारा का सारा प्याज अभी गोडाओं से हटाना होगा, मिश्री जी. पकड़े गए ना, तो बहुत दिक्कत में आ जाएंगे. अभी ट्रक्स बेचते हैं. अरे नहीं, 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 ट्रक नहीं. ऐसी गलत ही तो आप बिल्कुल मत कीजेगा. रेखे, हम जहां तक करिश्मा सिंग को जानते हैं न, वो ट्रक उनकी नजर से तो नहीं बच पाए ला. और वो रास्ते से जितने भी ट्रक जा रहे हूंगे, उन सब की वो तलाशी लेगी. तो फिर हम क्या करे? सुनो, मिश्री को लक्षन लगे है, वो कॉरंटाइन हो गई है. क्या? हाँ, तो अब उसका फोन ट्रैक करने का कोई फादा नहीं है, उसका कॉल डिटेल निका लो ता कि हमको पता चले वो किस किस से बात करती है, और प्रिजेश का फोन ट्रैक करो. जी माम. और ये बदनाम को क्या बोल के निकाला सा लॉक अप से? ये बोल के कि करिश्मा माडम निकाया कि सिर्फ एक रात के लिए लॉक अप में रखना है था. अच्छा, तुम वो मिश्री का कॉल डिटेल निकाला साथी है. ये टी-शिर्ट लो और बिलु जी को चेंज करवा दो. और हाँ, बिलु जी करना टच अप भी करना है. क्या है ना कि उनकी स्किन ओईली है, मरते हुए अच्छे नहीं दिखेंगे. तो जिन्दा कौन से अच्छे लग रहे है? ये जो पोस्टर्स है ना इंको चारो तरफ अच्छी तरह से लगातो एक काम करना. बिलु जी के पर जूम करना फिर इन पोस्टर्स पी जूम करना. वो क्या है ना कि बिलु जी जैसे ही मरेंगे रहा उसके तुरंद बात सारे स्पॉंसर्स अच्छी से हाइलाइट हो जाएंगे. अब क्या है कि इतनी मोटी रकम ली है तो स्पॉंसर्स को भी तो मुतमाइन होना जरूरी है कि नहीं? अच्छे चुरो जली जाओ. हो क्या? ज्चै जेरूरी है. दोच्या होना किया, मुतमाइन मतलब? विलु जी मुतमाइन मतलब शुकुन, साटिस्फाक्शन. सुकुन साटिस्फाक्शन? क्या वाइदा? एक मरते वे इंसन को ये नहेगे कपड़े दे करत्ठे चपकर करके आपर जाके कौनसा मुझे मॉडेलिंग करना है? तो ऐसे ही मार दो. बिलुजी, बिलुजी, आपने काम कीजिए, ये, ये, देखिये, ये, टी-शिर्ट. टी-शिर्ट को पहन के, बिलुजी, अब बहुत क्यूट लगेंगे. क्या, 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 क्या? बहुत क्यूट लगेंगे. बस तोडी-टेर. बिलुजी, हमने स्पॉंसर्स को ये वाइदा किया है, कि आप ये ही कप्रे पहन कर बरेंगे. और वो क्या है ना, कि अब हमने उने जबा दे दिये, तो हम बादा खिलाफे तो कर नहीं सकते. ये क्या है, क्या? ये क्या है? ये ससुराल मैदा, ये चका अंडर्वेर, ये उला-ला मिल्ला वाटर. अरे जाए जाए जल्दी, लेकी जाए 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 जल्दी, लेकी जाए जाए ज़ूटी तो ले! बहुत कम डाइम पचा है. अगर जल्दी कुछ नहीं किया, तो ये बिल्लू का बली चड़ जाएगा. संतु, कुछ अपडेट है. माड़म, कब से अपडेट करने के डाला एफोन हो ये नहीं रहा है. उफ! ये मासूमियत! हम मिसरी के रिपोर्ट का बात कर रहे हैं, संतु, उसका कुछ अपडेट मिला? अब जी माड़म, कॉल रिकॉर्ड के हिसाब से मिसरी नहीं थोड़ी देर पहले बिजेश को फोन किया था. अच्छा, तो बहुत बड़िया बात है, मतलब खूफिया विबाग का बात वो बिजेश को बता चुके है, तीर एकदम निशाने पर जाके लग चुका है. पस अब हमें ये पता करना है कि वो प्यास का स्टॉक कहा लेकर जा रहे है. मैंडम, वो इतना सारा प्याज शिफ्ट कैसे करेगा? एक काम करो, तुम ट्रांस्पोर्ट नगर फोन करो, वहाँ पता करो कि कुछ घंटे पहले कोई ट्रक या टेंपो कुछ बुक हुआ गया, पुरा रूट डिटेल पता करो, कहां से कहां तक के लिए बुक किया, जब अभी कॉल करें. दोस्तों, बस थोड़ी देर और इंतजार. जैसा कि बिलू चंपत ने कहा था, ठीक बारे बजे वो प्यास की बढ़ती हुई कीमत की वज़ से अपनी जान दे देंगे. वलिदान का ये सीधा प्रसारण आप देख सकते हैं सिर्फ और सिर्फ टीवी 13 पे. मैं हूँ लवीन कि कुछ भी ऐसा ट्रक या टेंपू बुक नहीं हुआ है. इतना तो तय है कि मिस्री ने जब रेट का खबर सुना होगा तो वो पैनिक हो गई होगी. पैनिक में इसने क्या किया होगा, बिजेश को बताया होगा ये सारा बात और ये खबर सुनते ही, बिजेश बुखला गय कि या और वो भुख हुआ नहीं है तो पर ये शिफ्टिंग कैसे हो रहा है हमको समझ में नहीं आगा है. बिलु जी आएए. चलो बिलु, बिलु भार. परया नेता कासा ओ, बिलु जमपत जेशा हो. बिल्लु जमपत जैसा हो! अमसबसे पहले तो यह लाइव ड्रामा चल रहे हमको बंद कराना पड़ेखा हो! करनेता कैसा हो, बिल्लु जमपत जैसा हो! जब! क्या बढ़िया मतलब आखों का रॉष्णी खराब हो गया या गिंती नहीं आता है जो 1.500 डोलिया चाहिए शादी के लिए अरे मेडम आख पूरी चौकस है और गिंती पूरी अच्छी तरह से आती है रस्ते में पूरे 1.500 डोलिया थी कर्णो रोड से लेकर राम नगरी तक पूरी लाइन लगी है अब खुचा के गवार देख लीजी कर्या देख विए पूरी तरह मुझ रंगिए जल्दी में हो गया बजाना बन क्यू कर दिया अरे एक तो में नियोता नहीं दिये शादी का उपर से पीपरी बजाना बन कर दिया अब हमारा बात सुनो ये पीपरी तो अब तभी बन दोगा जब हम तुमसे कहेंगे समझ गए? चलो, शुरू हो जाओ. मड़ब, मड़बी, मड़ब, रूखे लुखे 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 कावब, इतना घबरा काहे रहे हो? म, म, मड़ब, दुलन है. हमें दुलन का मुखडा देखना है. म, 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 अच्छा होगा, हम कहीं और तुडाई का प्रोग्रम बनाए बैठे हैं, तुम जैसे चूरून का तुडाई करने के चक्तर में, हम अपना टाइम वेस करना नहीं चाहते हैं. अच्छा होगा, राफवत से कह रहे हैं कि हमारे रास्ते सिना हट जाओ. हमारा टाइम बचेगा और तुम्हारा हड़ी भी. हाटो. बिलुची, आल दी बैस्ट! पानी की मोटर शिरो कीचेए! अपना नेता कैसा हो! बिलुचा बजेसा हो! अपना नेता कैसा हो! बिलुचा बजेसा हो! अपना नेता कैसा हो! बिलुचा बजेसा हो! अपना नेता कैसा हो! बदनाम भई, खाला तो लगतेका हैमर जाएगा… ग्लाजाekk Aga Se yeast? जुसरा टंगला लाए कहा से? कोई बचा भी सूँ तो! बंद करो ये ड्रामा बहुत हो गया नॉटन की अभ ये केस सॉल्फ हो चुका है केस तॉल्फ बंद को भार निकालो चल्दी तो! बंद करो! आये नेता जी! आये नेता जी जिन्दावाद नेता जी बंद कर दक दो बीलु जी काम किजी भिता फटा फट उन्द गें चींज कीजी जाओ जाओ नहीं तॉ पानी की अब ज़िए बच गारे की जाओ जयो जाओ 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 नेता जी इताजी नेता जिदावाद नेताजी पाकी डोलिया जब्त कर ली गई है, नमूने के लिए ये लाए हैं इनके साथ, अरे इनको तो सभी जानते होंगे, थोती नामी व्यापारी हैं ये मंडी के, प्रिजेश बावू, जानते हैं ना सब इनको? दस रुपे किलो का प्याज ये देते हैं सौ रुपे किलो, जो लोग धनवान है, जिन पर भगवान की देन है, जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं सौ रुपे किलो, उनके लिए बड़ा बात नहीं है, बड़ा बात उन लोगों के लिए होता है, जो लोग आम आदमी होते हैं, महंगाई का मारना उनके लिए बहुत बड़ा बार होता है वजा जो भी हो लेकिन पिस्ता मरता वही मध्यम वर्गे परिवार है वही एक आम आदमी है एसे जमा खोड ब्रिज thrillers जैसा इनसान प्यास का डाम बढ़ा कर जो प्रोफिट आता है उसको अपने तुजोरी में रख लेता है लेकिन बढ़ते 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 काम आद्मी के प्लेट में एक प्यास नसीब नहीं होता है उसको और प्लान ये नहीं था, प्लान इससे भी बड़ा था, प्लान था पूरे सिस्टम को चेंज करने का, क्योंकि सिस्टम ने अभी एक रूल निकाल दिया है, कि किसान जो है, वो डारेक्ट कस्टमर और रेटेलर को अपना उत्वादी दे सकता है, अब इससे क्या होगा, इनका नुकसान होगा, और ये नुकसान कैसे सह सकते हैं, ये तो जमाखोर हैं, मौरू किसको मौरू है, इनके पास प्रॉफिट नहीं आएगा, ये अपना तिजोरी नहीं भड़ सकेंगे, इसलिए इन्होंने सारा प्यास का स्टॉक एक गोदाम में डाल के रख दिया है, और वे मिस्री पांडे जैसे अधिकारी, जो इनका साथ देते हैं और इनका काला बजारी का जो धंदा है, ये फलता फूलता है, ये ऐसे जमाखोर इंसान जिसके वज़े से एक आप आदमी इतना कुछ छेलता है, हम सब जानते हैं, करिश्मा सिंग, हम सब जानते हैं, जह इन सर, जहें, करिसमा जिंग, हमें आप पर गर्व है, आपने साबित कर दिया, यह आप एक होनहार और काबिल ओफिसर है, और इस थाने को चलाने के लिए पूरी तरह से सक्षम, ऐसा ही मिष्री पांडे को यहां पर लाना हमारी गलती थी, उसके लिए में अफ्सोस भी है और शर्मि जानते हैं, इसलिए हमने एसा ही मिष्री पांडे को तकाल प्रभाव से लिलंबित कर दिया है, और डिपार्टमेंटल इंक्वारी भी बिठा दिया उसके उपर, अब वो यहां पर कभी भी नहीं आए कि, हम सब जानते हैं, यह नहीं जान पाए करिसमा सिंग, कि यह डोली म प्याज सिफ्टिंग कैसे हो रही थी, आपको इन डोलियों के बारे में पता कैसे लगा, सर पुलिस का नौकरी में सबसे बड़ी योगिता है, बारिक से बारिक चीजों को ध्यान से देखना, करनो रोड से लेकर राम नगरी तक पूरी लाइन लगी है, अमा करोना का टाइ आप तो प्याज सस्ते हो जाएंगे, क्यों, हो जाएंगे ना, अच्छा तो हम चलते हैं, जाइन से, जाइन खाया प्या कुछनी कि लास टोड़ा भारा आना, ठोटल टाइम पीस्ट होगे है अर बली, अमा मोतर्मा, आप कह जा रही हैं, आप जैसे ब्रष्ट पत्रकार के ज़जे से, बाकी का पत्रकार समुदाय जो है, वो बदनाम हो जाता है, आप मीडिया लोगों को ना थोड़ अब इसके लिए तो आपको सदा मिलनी चाहिए, क्या बिल्दा क्या कहती हो, सदा दे हैं या फिर आ, बिल्कल, बिल्कुल, बिल्लो जी, मिल्लू जी, तुमें तो मैं सदा देकर घर्रहूँगा, लवीना जी, जड़ झाँ भोक या, बिल्लस अभी भ्रो परकार है, अब दो में आदा करूब मेर पाद शब्दी ही नहीं है आपके वज़े से मुझे नया जीवन मिला है और इसी नया जीवन में बिल्लु चंपत तुम्हे नया टोपागिरी करोगी कि तुम्हारे दिमाग में चक्री है तुम्हें जगाना तिक्के नहीं बैठ सकते हो नहीं नहीं मैडम आज के बाद कोई टोपागिरी नहीं भाड में जाए शादी भाड में जाए लड़की मुझे घर नहीं बसाना है जो चीता संतु गिरफतार करो इंको लेकर जाओ अंदर जी मैडम आज चाचा चलिए चाचा सासुराल जाने का समय हो गया वहां पे भर भर के रोटी और प्याच खिलाएंगा अब चलिए